पिछले कुछ दिनों में दिल्ली में करोना के केस कासी तेजी से बढ़े लिए मैं देख रहा था लीटा 9 अप्रेल को जैसे कि वह 51 केस बढ़े थी 10 अप्रेल को 183 केस बढ़ गए 11 अप्रेल को 166 केस बढ़ गए 13 अप्रेल को कल 356 केस बढ़े है यह चिंता का विशे है आस दोर से आप सबका मख्यो मंत्री होने के नाथे दिल्ली का जिम्मेदारी होने के नाथे उसे खापी चिंता इसको बढ़े है इस सब दिल्ली के लोगों के लिए चिंता का विशे है दिल्ली के उपर एक एडिशनल बड़न हुआ दिल्ली देश की राजठानी है तो पिछले दो महीने के अंदर वी देशों से बहुत सारे याक्तरी आए वो बॉंबे भी आए, हगरवाद भी आए, कलकर्टा भी आए, चिन्नाई भी आए लेकिन दिल्ली में सबसे ज़्यादा आए और हम देख रहे थे कि किस तरह से दूसरे देशों के अंदर कोरोना पैला हुआ था और वहाद से वी देश में आए दिल्ली में सक्से ज़्यादा यात्री आये, इसके दिल्ली पिर तोड़ा ज़्यादा बोज उसका पहली है दिल्ली में एक और खटना खटी, मरकज की, उसका भी एक additional burden दिल्ली के उपर पड़ा इन कारणों से दिल्ली के अंदर अभी केस थोड़े ज्यादा है पर हम सब लोग मिलके इसको संभाल लेंगे ऐसा मेरा दिल कहता है ऐसा मुझे विश्वा से इस थिती को हम लोग संभाल लेंगे अभी तक हमने संभाला इसको ज़्यादा फैलनी नहीं दिया इतने सारे केसे आये थे इतने सारे केसे हुए थे इसको हमने ज़्यादा दिल्ली के अंदर फैलने नहीं दिया और हम सब लोग इसको मिलके संभालेंगे आज प्रधान मंत्री जी ने लॉक्डाउन को तीन मई तक आगे बढ़ाया है ये बहुत जरूरी भी था क्योंकि अगर नहीं बढ़ाते तो फिर कोरुना और ज़्यादा फैल जाता दिल्ली के अंदर हमें सब का साथ मिला आया पिछले कुछ दिनों में दिल्ली के लोगों ने बड़ी हिम्मत के साथ लॉक्डाउन की जो जो शर्ते थी उनको पालन किया अब आने वाले समय में भी अगर हमने दो-तिन हफ़ते और अच्छे से इसका पालन किया त खुब सारे सेंटालिस कंटेन्मेंट जोन मतलब जिस इलाके में तीन या तीन से ज्यादा को रोना के मरीज मिलते हैं तो उस पूरे इलाके को हम seal कर देते हैं उस इलाके के बाहर किसी को नहीं जाने देते और इस इलाके के अंदर किसी को नहीं आने देते उस इलाके को सारे को sanitize करते हैं और भी कई सारे कदम operation shield वहाँ पे लागू किया जाता है जो बेहत successful है ताकि वहाँ पे और corona के patient ना फैल सकें पूरी दिल्ली के अंदर sanitization के लिए 60 machine का हम इस्तेमाल कर रहे हैं इन में से 10 machine हैं हमने Japan से मंगवाई हैं इसके लावा 14,000 हमने corona foot warriors की teams बनाई हैं जो कि पूरी दिल्ली के अंदर घर घर के जिंदर जाके जहां-जहां containment zones हैं वहाँ पे घर-घर में जाके ये corona से के बारे में awareness फैलाएंगे surveillance करेंगे isolation करेंगे कई सारे काम इन 14,000 team से करवाए जाएंगे तो बहुत सारे कदम हम सब लोग मिलके उठा रहे हैं आप सब लोगों को बहुत तकलीफ हो रही हैं मैं जानता हूँ मैं समझता हूँ और अगर इस वक्त हम लोगों ने अनुशासन में रहके इस तकलीफ का सामना कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूँ कि जो हालत बाकी दुनिया की देशों की है ऐसी हालत अपने देश के नहीं होगी और हम करोना से मुक्ती